फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ एक बहुत ही चटपटा रेसिपी। वैसे तो आपने भेलपूरी बहुत जगह खाए होंगे, अलग-अलग तरीके का खाए होंगे, पर आज मैं लेकर आई हूँ Chinese Bhel. ये बहुत ही आसान है बनाना और बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि जो भी वीडियो अपलोड हो मेरी उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो चलिए इसे बहुत झटपट बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम ले लेंगे एक बाउल और उसमें हम डालेंगे थोड़ा सा मोटा वाला सेव। आप कोई भी प्रकार का सेब ले सकते हैं। तो यहाँ हमने थोड़ा से मोटे वाले सेब लिए हैं और जितना बनाना हो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं। और इसमें जाएगा प्याज। तो प्याज हमने इस तरीके से बारीक लंबे लंबे काट रखे हैं। जितना हमने प्याज लिया है उतना ही हमने बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी लिया है। पत्ता गोभी इसका मेन इंग्रेडिएंट है। और नमक हम थोड़ा सा डालेंगे इसमें स्वाद के अनुसार। और इसमें हम डालेंगे Schezwan chutney. इससे जो इसका टेस्ट है बहुत ही बढ़िया आता है। तो हम इसे एक से डेढ़ चम्मच Schezwan chutney डालेंगे। और फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा टमाटो केचप, थोड़ा सा जो तीखापन है इससे कम हो जाएगा। और अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ धनिया। तो इसको भी हम इसमें डालकर बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक बार टेस्ट करके देख लेंगे। अगर नमक कम हो या थोड़ा सा चटपटा कम है तो थोड़ी सी चटनी और फिर नमक आप मिक्स कर सकते हैं। तो देखिए ये फटाफट बन के तैयार हो गया हमारा जो Chinese Bhel है।
तो चलिए अब हम इसे सर्व करते हैं। तो ये स्ट्रीट फूड है, एक फास्ट फूड है, तो इस तरीके से हम पत्ते वाले दोने में हम सर्व कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कि कितना आसान है ये बनाना। जब भी भूख लगे या जब भी कुछ चटपटा मन करे बनाने का तो आप इसे झटपट बनाकर तैयार कर सकते हैं, या कोई मेहमान आए तब भी आप इसे बनाकर सर्व कर सकते हैं। अगर आप सेब का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं, सेब की जगह आप क्या कर सकते हैं कि नूडल्स बॉईल करके और फिर उसको तल के इसमें डाल सकते हैं, उससे भी बहुत ही अच्छा बनता है। तो इसे आप ज़रूर एक बार ट्राई करें। और अगर मेरी ये रेसिपी आप लोग को अच्छी लगती है तो प्लीज़ प्लीज़ इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये मेरी रेसिपी कैसी लगी।